नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। जैसे जैसे वक्त बीतता जा रहा है, कांग्रेस पार्टी दलदल में फंसती चली जा रही है, इसके झूठ बेनकाब होते चले जा रहे हैं और ये जो तमाशा कर रहे हैं कांग्रेस पार्टी के लीडर्स, उनके चेहरे पे एक के बाद एक तमाचा लगता चला जा रहा है। और इसी बैकफुट में आने की वजह से आज चन्नी की सरकार ने एक ऐसा फैसला लिया जिससे अंदर खाने किस तरीके से आपस में ही कांग्रेस पार्टी में गुत्थम गुत्थी हो रही है, उसका भी खुलासा हो गया है। बड़ी खबर आई है कि पंजाब के DGP, जिसके ऊपर प्रधानमंत्री मोदी की सुरक्षा की जिम्मेदारी थी, उसे DGP के पद से हटा दिया गया है। Siddharth Chattopadhyay को DGP के पद से क्यों हटाया गया, उसका क्या, उसकी वजह क्या है, ये आप सुनेंगे तो आप भी अपना सिर पीटेंगे। लेकिन इस डिटेलिंग में मैं बाद में जाऊंगा। तीन चार और भी बड़ी खबरें आई हैं। ये लगातार चन्नी सरकार की झूठ और इनका जो पैतराबाजी है ये कैसे बेनकाब हुआ है, ये भी समझना जरूरी है। अब तक कांग्रेस पार्टी की तरफ से, मुख्यमंत्री चन्नी की तरफ से ये कहा जा रहा था कि प्रधानमंत्री ने तो अचानक से ही अपने रूट को बदल दिया, लेकिन एक एएसएल रिपोर्ट, एक खुफिया पंजाब सरकार की ही के ही दस्तावेज से ये सारे खुलासे हो रहे हैं कि किस तरीके से एक और दो तारीख को ही ये सारी बातें तय हो गई थी कि प्रधानमंत्री मोदी वेदर खराब होने की वजह से सड़क पे जा सकते हैं और किस तरीके से कौन-कौन अधिकारी उस मीटिंग में थे और किस हिसाब से जो कांग्रेस पार्टी ये जो झूठ कह रही थी कि कोई पहले से प्रिपरेशन नहीं था, कोई उसके लिए कोई रिहर्सल नहीं किया गया, ये सारी चीजें उस दस्तावेज में शामिल है जो एक के बाद एक सारे झूठों को बेनकाब कर रही है। पहले इस एएसएल रिपोर्ट के बारे में आपको बताता हूं। अधिकारियों ने बताया कि एक और दो जनवरी को Punjab Police के साथ एडवांस सिक्योरिटी लाइजनिंग एएसएल की बैठक के दौरान एक इमरजेंसी प्लान के तौर पर सड़क यात्रा का फैसला किया गया था। प्रधानमंत्री के दौरे से एक दिन पहले मंगलवार को ही इसके लिए एक पूर्वाभ्यास भी किया गया था। अधिकारी ने नाम ना छापने की शर्त पर यह बताया कि सड़क यात्रा को पंजाब के DGP Siddharth Chattopadhyay ने मंजूरी भी दी थी। यह खुलासा हो रहा है, ये अखबार में ये खबरें छप गई हैं। ये बता क्या रही है? ये बता ये रही है कि ये जो बताया जा रहा है कि ये जो सिद्धू जो ये इमरान खान का छोटा भाई और बाजवा का यार, ये जो बेशर्मी के हिसाब से वो जो झूठ बोल रहा था कि प्रधानमंत्री ने ऐन मौके पे अपना प्रोग्राम बदल दिया, ये जानबूझ के उन्होंने ऐसा काम किया, वो पंजाब को बदनाम करने के लिए काम कर रहे थे, लेकिन दस्तावेज, जो अधिकारी, जो मीटिंग है, वो जो साक्ष्य है, वो बिल्कुल सिद्धू के झूठ को बेनकाब कर रहे हैं। एक और दो तारीख को ही एएसएल की मीटिंग हुई थी, एडवांस सिक्योरिटी लाइजनिंग की बैठक हुई, जिसमें ये सारी चीजें तय हुई और उस बैठक में कम से कम दर्जनों भर punjab Police के टॉप पुलिस ऑफिशियल्स उसमें शामिल हुए थे। ये मीटिंग एसपीजी के साथ हुई थी। मंगलवार को बाकायदा रिहर्सल भी हुआ और जब रूट के लिए बात कही गई कि हेलीकॉप्टर उड़ के वो Hussainiwala नहीं जा सकता, तो इस Siddharth Chattopadhyay ने, जो DGP है, उसने ये क्लियरेंस दिया था कि प्रधानमंत्री जा सकते हैं। अब ये झूठ तो पकड़ी गई। ये जो तमाशा, जो कांग्रेस पार्टी के लोग और ये दिल्ली में बैठे ये जो दलाल पत्रकारों का जो गैंग है, ये सबके झूठ इस दस्तावेज से, इस मीटिंग के इस पूरी प्रक्रिया से वो तो बेनकाब हो गए। एक और झूठ, पंजाब की सरकार ने कोर्ट में 32 पेज का एक रिपोर्ट दिया। उस रिपोर्ट में क्या ये इंटरनल रिपोर्ट है? इस इंटरनल रिपोर्ट में क्या कहा गया? इस रिपोर्ट में साफ-साफ सरकार की तरफ से ये कहा जा रहा है कि ये जो अल्टरनेटिव रूट की जो पूरी प्लानिंग थी वो पहले ही हम कर चुके थे, हमारे तरफ से सुरक्षा में कोई चूक नहीं हुई थी। ये सरकार कह रही है कहां? कोर्ट के अंदर। ये इनके इंटरनल नोटिस में ये बताया जा रहा है। और प्रेस कॉन्फ्रेंस में चन्नी क्या कह रहा है? ये कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष, ये पाकिस्तान का यार, ये जो गद्दार है, वो क्या कह रहा है? वो ठीक उल्टी बातें कह रहा है। मतलब आप कितना झूठ कहेंगे? और ये मत भूलिए, एक खबर आई है जो दहलाने वाली है। जिस जगह पे प्रधानमंत्री का काफिला रुका था, उससे पास में ही एक दिन पहले 50 किलोमीटर दूर सतलज रिवर के अंदर एक पाकिस्तानी बोट पाया गया है। बताया यह जा रहा है कि उस पे 7 लोग सवार थे। बीएसएफ की टीम इन पाकिस्तानियों को ढूंढ रही है। क्या कोई असैसिनेशन अटेम्प्ट, कोई प्लान हुई थी? ये नवजोत सिंह सिद्धू से यह सवाल करना चाहिए था कि जो तुम्हारा यार है इमरान खान बाजवा, क्या उसके साथ मिलके तुमने कोई ऐसा, इसको कह सकते हैं, नापाक साजिश रचने की कोशिश की थी? और जब ये नापाक साजिश सक्सेसफुल नहीं हो पाया, तब ये तमाशा, ये ड्रामा ये रचा जा रहा है। ये सवाल पूछने के लायक है।
इमरान खान मेरे बड़े भाई जैसे हैं, तो ये बताना पड़ेगा ये पाकिस्तानी कैसे घुस आए, वो बोट क्या हुआ। और इतना ही नहीं, एक दिन पहले ठीक जिस जगह पे इस फिरोजपुर में ही, उसके पास एक जगह मोगा, ये तीन चार डिस्ट्रिक्ट सटे हुए हैं, मोगा में तीन आतंकवादियों को पकड़ा गया, साथ में ग्रेनेड मिले हैं, हथियार मिले हैं, जो पाकिस्तान से आए। ये कोई और नहीं कह रहा, ये पंजाब की पुलिस कह रही है। पंजाब की पुलिस की कार्रवाई में ये सारे आतंकी और सारे विस्फोटक और हथियार पकड़े गए हैं। किसके लिए था, उसका इस्तेमाल कहां होना था? ये प्रधानमंत्री की सिक्योरिटी है, ये किसी पप्पू की सिक्योरिटी के का मसला नहीं है। इसलिए ये लोग जो कुछ कह रहे हैं, और मैं आपको बता दूं, ये जो एएसएल की रिपोर्ट हुई थी, एएसएल की जो मीटिंग हुई एसपीजी के तहत, इसमें साफ-साफ कहा गया था पंजाब के अधिकारियों को कि please follow the blue book. Blue book के अंदर जो जो प्रधानमंत्री सिक्योरिटी से जुड़ी हुई चीजें हैं उसको अक्षरशः पालन किया जाए। और ये Siddharth Chattopadhyay, ये डीजीपी, जिसे इसी गद्दार ने, इस नवजोत सिंह सिद्धू ने लड़ झगड़ के, आपको याद होगा कांग्रेस पार्टी में बवाल चल रहा था, सिद्धू नाराज हो गए थे, चन्नी के खिलाफ बयानबाजी कर रहे थे, मीडिया वाले बता नहीं रहे। ये झगड़ा किस लिए था? ये झगड़ा इसलिए था कि सिद्धू इसी सुधी Siddharth Chattopadhyay को डीजीपी बनाना चाहते थे। ये सर्किल पूरा पुर एक पूरी तरीके से मिलता चला जा रहा है कि जो शख्स इस पद के लिए, उसके लिए वो क्वालिफाइड नहीं था, जो शख्स यूपीएससी के द्वारा रिकमेंडेड नहीं था, आपने राजनीतिक दबाव बनाकर इस राहुल गांधी से आपने हरी झंडी लेकर एक ऐसे व्यक्ति को, Siddharth Chattopadhyay को आपने डीजीपी बना दिया जो तुम्हारे चमचे की तरह तुम्हारे ऑर्डर्स को फॉलो कर रहा था। पंजाब कांग्रेस का हर शख्स यही कहता है कि ये जो डीजीपी था Siddharth Chattopadhyay, वो मुख्यमंत्री की कम और इस इमरान खान के यार की बातें ज्यादा सुना करता था। ये कहानी दिन के उजाले की तरह साफ है। प्रधानमंत्री को बाकायदा ट्रैप में बिछा करके उनको उस जगह पे फंसाया गया। वो तो भोलेनाथ की कृपा थी, कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ। एक पत्थर, एक गोली, एक ग्रेनेड, पता नहीं इस देश को कौन से मध्यकालीन युग में झोंक के फेंक दिया होता। इतनी हिंसा भड़कती कि जिसका कोई अंदाजा नहीं है। इनको खेल नजर आ रहा है। और ये बौने बौने लोग कांग्रेस पार्टी के ये पूछ रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी, how is the जोश?
तो ये तमाशा चल रहा था और अब क्या हो रहा है, झूठ सारे एक्सपोज हो गए। सरकार कोर्ट में कुछ, प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ, इनके दलाल मीडिया के द्वारा प्रोपेगेंडा कुछ और, ये सारे धीरे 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 करके ये सारी चीजें अपने आप साफ होती चली जा रही हैं कि ये कोई संयोग नहीं था बल्कि एक साजिश थी और अब आपस में ही गुत्थम गुत्थी चल रहा है। चन्नी सरकार ने इस डीजीपी को हटा दिया, लेकिन विलंब हो गया। ये शख्स, ये डीजीपी, इसे तो जेल के अंदर जाना है और अपने सिर से सारा ठीकरा हटाने के लिए कांग्रेस की सरकार ने इसे मोहरा बना करके खड़ा कर दिया। इसे कहा कि भाई सैक कर देते हैं। और ये बात आप समझ लीजिए, ये जो सैकिंग हुई है, इस सैकिंग का प्रधानमंत्री मोदी के सुरक्षा में चूक की जांच से कोई लेना देना नहीं है। किसी भी राज्य में कोई डीजीपी को नियुक्त किया जाता है, उसका रिकमेंडेशन यूपीएससी के द्वारा दी जाती है। वो दो तीन नाम देते हैं और वो पॉलिटिकल लीडरशिप चीफ मिनिस्टर के ऊपर ये बाकायदा निर्धारित होता है कि वो किसे चुने, किसे रिजेक्ट कर दे। लेकिन वो जो दो तीन नाम होंगे वो यूपीएससी के द्वारा रिकमेंड होंगे। डेढ़ सप्ताह पहले यूपीएससी में यह फैसला हुआ था कि कौन आदमी डीजीपी होगा। पिछले चार महीने में यह तो चौथा डीजीपी है। यह सरकार चलाने का यह कौन सा तरीका है इन लोगों का? हर लोग अपने हिसाब से राज्य को जो है बर्बाद करने में तुले हुए हैं। और जो यूपीएससी की तरफ से जो नाम गए एक सप्ताह पहले, इस घटना से पहले, इस घटना से पहले ही यूपीएससी ने दो नाम भेजे थे। उस दो नाम में Siddharth Chattopadhyay का नाम नहीं था, फिर भी इसे सिद्धू के कहने पे डीजीपी बनाया गया। क्यों? क्या इस ऑपरेशन को, क्या ये खालिस्तानी आईएसआई ऑपरेशन को एग्जीक्यूट करने के लिए इस तरह के शख्स को डीजीपी के ओहदे पे बैठाया गया? यह सीधा सवाल कांग्रेस पार्टी से पूछा जाना चाहिए कि जब यह नाम यूपीएससी के लिस्ट में था ही नहीं, ये उस ओहदे पे कैसे बैठ गया? तो ये एक बहुत बड़ी साजिश है। कोई इसे अंडर प्ले करे, डाउन प्ले करे, ये समझिए कि वो मोटिवेटेड आदमी है, सच्चाई के साथ नहीं है।
इस सिद्धू से यह सवाल करना चाहिए कि तुमने लड़ झगड़ के इस शख्स को DGP क्यों बनाया, जबकि यूपीएससी के द्वारा यह इलीगल है, इसकी पूरी पोस्टिंग ही इलीगल है। और उसके बाद इस तरह का हादसा होता है तो ऑटोमेटिकली यह सवाल पूछा जाएगा। और अब मजा तो तब आएगा जब इस Siddharth Chattopadhyay को गृह मंत्री के सामने तलब होकर इनसे जब पूछताछ की जाएगी कि बताओ कि जब यह रिहर्सल हो चुका, रूट्स तय हो चुके थे, किसके कहने पे तुमने माओवादियों को, नक्सलियों को, खालिस्तानियों को प्रधानमंत्री के रूट के बारे में जानकारी दी? जब आपको मालूम है कि वहां पे लोग हैं, उसके बाद भी तुमने नहीं बताया, किसके कहने पे? नाम बताओ, किसके कहने पे आपने ये जानकारी एसपीजी को नहीं दी? तो इसमें प्रधानमंत्री के assassination, attempt to assassination, attempt to murder का केस इसके ऊपर लादना चाहिए। और अगर आपको जानकारी नहीं थी, दो केसेस हो सकते हैं कि उसको जानकारी नहीं थी, तो जानकारी क्यों नहीं थी? तुम्हारे Punjab Police के लोग उन आंदोलनकारियों के साथ चाय पी रहे हैं, तुम किस नशे में थे कि तुमको ग्राउंड से रिपोर्ट का पता नहीं चल पा रहा था? ये ब्लू बुक को तुमने कौन से ताक पे रख दिया था? मामला उलझता चला जा रहा है और कांग्रेस पार्टी की स्थिति उस कहानी की तरह हो गई है कि जिसमें ये सौ प्याज भी खाएंगे और सौ जूते भी खाएंगे और साथ ही साथ जुर्माना भी इनको भरना पड़ेगा। आप देखते रहिए CapitalTV, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।